दोस्तों आज इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ Application banwane ke baad आपको कौन सी गलतियाँ नहीं करनी चाहिए, और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके ऊपर मैंने पहले भी वीडियोस बनाए हैं, बट इंपॉर्टेंट है इसलिए मैं बार बार वीडियो बना रहा हूँ और आपको नॉलेज दे रहा हूँ कि Application banwane ke baad जो मिस्टेक्स आप कर रहे हो वो मत करो। उससे क्या होगा, एक तो आपके Application का ट्रस्ट खत्म हो जाएगा। जो मिस्टेक्स आप कर रहे हो वो वीडियो में आगे मैं बताऊँगा, पर उन मिस्टेक्स से आपका जो Application का ट्रस्ट है वो ख़त्म हो जा रहा है। जो यूज़र बने बनाए हैं वो चले जा रहे हैं, आने वाले यूज़र्स भी नहीं आएंगे आपके पास, अर्निंग नहीं होगी, लगा हुआ इन्वेस्टमेंट आपका पूरा डूब जाएगा। ठीक है, तो ये गलतियाँ क्या हो रही हैं आपसे, इस चीज़ को पहले आप समझो। सबसे पहली बात तो जब तक आप अपने Application को खुद टेस्ट ना करो, सारे फंक्शनैलिटी को खुद से चेक ना करो, तब तक आप Application को मार्केट में लॉन्च मत करो। ठीक है, सेकंड, ये टेक्निकल चीज़ें होती हैं Application बनाना। Application जब भी कोई डेवलपमेंट टीम आपको या कोई डेवलप, डेवलपमेंट कंपनी आपको जब Application डिलीवर करती है, डिलीवर करने के बाद जो आपका कॉन्ट्रैक्ट होता है वहीं पे ख़त्म हो जाता है। अगर आप, अगर आपने कुछ लंबा बड़ा कॉन्ट्रैक्ट किया है तो बात अलग है, पर डिलीवर करने के बाद डेवलपमेंट कंपनी का काम वहीं पे ख़त्म हो जाता है, क्योंकि उन्होंने, उन्होंने आपको डिलीवर कर दिया है, वो बाकी अदर प्रोजेक्ट्स पे लग जाते हैं काम करने के लिए, क्योंकि उनका वही बिजनेस है। तो ये क्योंकि टेक्निकल चीज़ें हैं तो आने वाले टाइम पे अब एंड्रॉयड कभी-कभी मतलब हर टाइम फीचर्स बदलता रहता है। एंड्रॉयड में हर डिवाइस में आपका Application चले ये भी पॉसिबल नहीं होता है। लगभग 80% ही आपके डिवाइस, मतलब 80% एंड्रॉयड डिवाइस में ही आपका Application चलेगा, यही आपको मान के चलना पड़ता है। ठीक है, तो टेक्निकल चीज़ें हैं तो बग्स आते रहेंगे, इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि कभी भी AMC जो कॉन्ट्रैक्ट होता है, एनुअल मेंटेनेंस कॉन्ट्रैक्ट, वो आप डेवलपमेंट कंपनी से साइन, अब उसके जो भी कॉस्ट वगैरह रहेंगे वो आप उनसे डिस्कस करके साइन करवा लीजिए, वो ज़्यादा बेस्ट रहेगा। AMC बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है किसी भी Application के लिए। अगर आपको लंबा बिजनेस करना है, अगर आपकी सोच बड़ी है, आपका बिजनेस का जो विज़न है वो बहुत बड़ा है, तो विदाउट AMC या फिर इन हाउस डेवलपमेंट टीम अगर आपने नहीं रखी है तो आप कुछ बड़ा नहीं सोच सकते, कुछ बड़ा विज़न आप मत रखो, क्योंकि कोई मतलब नहीं है। अगर आपका Application स्टैटिक है जहाँ पे बस आपने डेटा डाल के रखा है और वो आप अपने यूज़र्स को दिखा रहे हो और उससे ज़्यादा उसमें कुछ कर नहीं रहे हो, कुछ ज़्यादा बड़े विजन्स नहीं है, जस्ट ऐड के थ्रू आपको अर्निंग करनी है, तो बात अलग है। आप फिर इन हाउस टीम मत रखो तो भी चलेगा, आप AMC मत करवाओ तो भी चलेगा, पर आपका किसी भी तरीके का Application हो जो बड़ा, मतलब लाइक जिसमें आपका इन्वेस्टमेंट 2 लाख, 3 लाख, 4 लाख, अबाउ 1 लाख का जिसमें इन्वेस्टमेंट हो, वहाँ पे कंपनी के साथ आप AMC ज़रूर करवाओ, जो 15,000, 30,000 के या 45,000 जो भी हर कंपनी का अलग-अलग कॉस्ट रहते हैं, उस सर्विस में वो क्या प्रोवाइड करते हैं वो डिपेंड करता है कॉस्ट, उस हिसाब से कॉस्ट वो आपको बताते हैं। तो AMC annual maintenance cost जो रहता है, ये Application banwane ke baad मतलब एनुअल मेंटेनेंस कॉन्ट्रैक्ट कर ही लेना चाहिए आपको डेवलपमेंट कंपनी से। इससे क्या होगा, इससे देखो 4-5 चीज़ों से आप बच के रहोगे। क्या आपका, देखो मैं प्रमोट नहीं कर रहा हूँ मेरी सर्विस को, डिपेंड ऑन you. मैं कभी किसी, मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि आप AMC मुझसे करवाओ, ऐ-, ऐसा नहीं है। आप किसी भी डेवलपमेंट कंपनी से करवा सकते हो AMC, जिस पर आपको ट्रस्ट हो, उसको सोर्स कोड प्रोवाइड करके आप AMC ले सकते हो उनसे। ठीक है, देखो क्या होता है, अभी ये कोडिंग है, कोडिंग को भी हर टाइम मेंटेन करना पड़ता है, कब कहाँ क्या बग्स आ रहे हैं, कितने डिवाइस में चल रहा है, क्योंकि आप अगर उस पर ज़्यादा यूज़र्स आ रहे हैं तो कोड कहीं फटना नहीं चाहिए, कोड कहीं लैग नहीं करना चाहिए, एप्लीकेशन बग्स नहीं आने चाहिए, इन सब इन सब का ही यही काम होता है। मेंटेनेंस जो आपका कर रहे होते हैं वो यही ये प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं। जब आप AMC ले लोगे तो सबसे बड़ा प्रॉब्लम का सॉल्व हो जाएगा कि एक आपका एप्लीकेशन पे ट्रस्ट बना रहेगा और आपको एक बैकएंड सपोर्ट मिल जाएगा कि अगर आपके कंपटीटर्स कुछ नए एडवांस फीचर्स डाल रहे हैं वो फटाफट आपको डाल के मिल जाएगा। कभी भविष्य में आपके एप्लीकेशन पे ज़्यादा यूज़र्स आ गए तो वहाँ पे भी AMC अगर आपने लिया हुआ तो आप बच जाओगे, क्योंकि वो टीम आपके एप्लीकेशन पर वर्क कर रही है तो आपका एप्लीकेशन सेफ रहता है। ठीक है, अगर आपने AMC नहीं लिया है तो ये सारे प्रॉब्लम्स आपके सामने क्रिएट हो जाते हैं। कुछ फीचर्स भी अगर एक्स्ट्रा डलवाना हो तो भी आपको अलग से एक्स्ट्रा कॉस्ट पे करना पड़ता है, जबकि AMC में ये भी लगभग हो जाता है। लगभग काफ़ी फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट कंपनियाँ ये फंक्शनैलिटी वाले वर्क भी प्रोवाइड कर देती है कि हम भी प्रोवाइड करते हैं। ठीक है, उसके बाद में अगर आप AMC नहीं लेते हो और एक बार अगर आपके यूज़र्स चले गए तो वो दोबारा नहीं आते, बट अगर आपने AMC लिया हुआ है तो मैं ये नहीं बोलूँगा कि जो चले गए वो आ जाएंगे, बट हाँ एप्लीकेशन पे आपके यूज़र जो है वो बने रहेंगे, जाएंगे नहीं। तो ये सारे फ़ायदे आपको मिल जाते हैं AMC कॉन्ट्रैक्ट करने के बाद। आप किसी भी डेवलपमेंट कंपनी से करा सकते हो, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आपने जहाँ से एप्लीकेशन बनवाया है वहीं से AMC लेना ज़रूरी नहीं होता है। आप एनुअल मेंटेनेंस कॉन्ट्रैक्ट जो रहता है ये आप कहीं और भी डेवलपमेंट कंपनी जो आपके नियर बाई है वहाँ से भी कर सकते हो। ये जो सारे, क्योंकि क्या होता है समटाइम ऐसा होता है कि जहाँ से हमने एप्लीकेशन डेवलप कराया वहाँ पे हमारा मतलब दूर है या हमारा कम्युनिकेशन गैप होता है, तो आपके नियर बाई जो है उनको आप जहाँ से आपने बनवाया है उनसे आप सोर्स कोड लो और आपके नियर बाई जो डेवलपमेंट कंपनीज़ हैं उनको आप प्रोवाइड करो उस सोर्स कोड के, मतलब पूरा हैंड ओवर करो, समझाओ उसके बारे में और उनको उनसे वो कॉन्टैक्ट करा लो। उससे क्या रहेगा, वो कॉन्टैक्ट कराने के बाद आपके नियर बाई है तो आप डेली विजिट कर पाओगे, कुछ प्रॉब्लम आए तो फटाफट सोल्यूशन मिल जाएगा आपको। क्योंकि आ, मतलब जहाँ से आपने डेवलप कराया था वो ज़्यादा लॉन्ग डिस्टेंस है, प्लस कम्युनिकेशन गैप है, तो चीज़ें कभी कभी नहीं हो पाती है। पर एक फ़ायदा होता है यहाँ पे, जिसने आपका कोड बनाया रहता है वो अच्छे से जानता है कि आपके एप्लीकेशन में कब कहाँ क्या कैसे प्रॉब्लम आ सकता है, तो वो जल्दी सॉल्व करके देगा। बट स्टिल आपकी अपनी चॉइसेस रहती है सबकी, पर ये गलतियाँ बिल्कुल बिल्कुल ना करें जो मैंने आपको बताया। और सबसे एक और गलती आप जानते हो क्या कर लेते हो, जब भी एप्लीकेशन आपका लॉन्च होता है, आपके हाथ में डिलीवर होता है, उसी टाइम सभी फ्रेंड्स को देना, सब कुछ आप उसी टाइम कर लेते हो, उसी टाइम प्रमोट भी कर देते हो, क्योंकि आपको प्रमोशन की जल्दी रहती है। प्रमोशन की जल्दी के चक्कर में आप ये सबसे बड़ा Loss कर लेते हो। यूज़र जो यूज़र्स आते नहीं और उल्टा चले जाते हैं, क्योंकि जिन्होंने आपका एप्लीकेशन इंस्टॉल किया वो दस जगह और बुराई करते हैं। तो ये प्लीज़ आप मत करो, क्योंकि आपका भी इन्वेस्टमेंट लग रहा है अच्छा खासा, और उस चीज़ को वेस्ट करना मुझे नहीं लगता सही रहेगा। वो स्टैटिक एप्लीकेशन है उनके लिए तो चलो फिर भी ठीक है, बट डायनामिक एप्लीकेशन अगर आपका कुछ बड़ा विजन, बड़े गोल्स हैं, तो ये गलतियाँ आपको नहीं करनी चाहिए। I hope दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा मैं कहना क्या चाहता हूँ और क्यों AMC के बारे में आपको ज़्यादा बता रहा हूँ, AMC कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये मैंने क्यों बताया, क्योंकि मेरे काफ़ी क्लाइंट्स के साथ ऐसे प्रॉब्लम्स हुए और एक्चुअली उन्होंने उन्होंने हमसे AMC लिया भी है, अब उनके प्रॉब्लम सॉल्व भी हो गया, बट फिर भी मेरे को लगता है कि मेरे काफ़ी क्लाइंट्स हैं, या मेरे ही नहीं या कोई भी जो एप्लीकेशन डेवलप करा रहे होंगे उनके साथ ये ना हो, इसलिए मतलब भविष्य में उनके साथ ऐसे प्रॉब्लम्स ना हो, इसलिए मैंने ये वीडियो क्रिएट किया था। I hope दोस्तों आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो उन अपने फ्रेंड्स को ज़रूर Share करना जो इस टाइम एप्लीकेशन डेवलपमेंट फील्ड में जा रहे हैं, नए हैं या उनको AMC के बारे में नहीं पता है। Thank you दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर इससे ज़्यादा इससे रिलेटेड अगर आपको ज़्यादा जानकारी चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है।